असलाम अलेकूम, मेड एर वीवर्स के लिए आज का व्लोग पूरे कराची में मशूर होने वाली रेड एपल की मटका भी एविवर्स तो जानिए इसका जाएका वाकई में कैसा है इसकी प्राइस और रेस्टूरेंट की लुकेशन आगे वीडियो में तो चले स्टार्ट करते हैं अस्सलाम अलेकूम और विस्मिर्स मानेर हैं इनके साथ आज का व्लोग शूकरते हैं मौकमाल और इस्टार में मुझूर रेड एपल पर जिसकी मटका भी एविवर्स बिर्यानी में से एक है तो चले अंदर चलते हैं और देखते हैं किस सरा से बनती है इसका जाइका वागए में कैसा है और इसकी प्रैस का है चले हैं रेड एपल की कराची में दस से भी जादा ब्रांचिस मुझूद हैं जिसमें से मैं इस वक्त आया हूँ गुलिस्ताने चोहर ब्लोग चोदा वाली ब्रांच पर यहां की एग्जेक्ट लोकेशन का लिंक और कॉंटेक नमबर आपको वीडियो के इंचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा काफी खुबसूरती से बना हुआ ये रेस्टूरेंट दूर से ही लोगों को अट्रेक्ट करता है और सिटिंग के लिए यहां पर आउट ओर के साथ साथ इंडो सिटिंग एरिया भी मोजूद है यहां का इंटीरियर भी जबरदस्त है और आँखो को काफी ज्यादा खुबसूरत लगता है रेस्टूरेंट पे आप अपनी बर्थ्टेक और दूसरी पार्टिस के लिए भी प्री बुकिंग करवा सकते है साथ ही साथ बच्चों के लिए प्ले एरिया भी मोजूद है यह यहां का मेन्यू काट जिसमें रेड अपल के सभी मज़िदार आइटम मुझूद है और जिनके जाइके की वज़ज से यह काफी जादा जाना जाता है तो चले मज़ीद मालूमात लेते हैं यहां की मटकब बियान के बारे में वालेकुम सलाम आपका नाम के है आबित मेरा नाम है रेड एपिल नाम है यह को सी प्रांच है जोहर महुंद तो हमें आपके एक मटक प्रियान के बहुत आरी सुन्दी बहुत ओसम होती है सर हमारे कस्टमर जो बहुत लाइक करते सर इस चीज की वैली बहुत अच्छी है इ और अब हम देखेंगे के ये मटका बिर्यानी किस तरह से तयार की जाती है कर दो है जाती है झाल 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 तो मटका ब्रियन इंतियार है और सर्विंग के लिए आज चुकी है तो चले इसको उपिन करते हैं अचा काफी जादे एक सैटमेंट हो रही है मुझे इसको उपिन करने के लिए ब्रबर्दस तरह तो चले यह हमें साफ कर के दे रहें किस दर शहते साफ करते इसको सबरस खुश्बूल ला जवाब है तो चले इसको टेस्ट करते हैं अच्छे इसकी खुश्बू बागी में ला जवाब है वह कि चिकर्नेट करी है तो ये एक तरह से ट्का बिर्यानी भी है तो इसको ट्राइ करते है मुझा जवाब अच्छे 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 रिप्स रिटेस्ट है अच्छा एक तो बिरियाएनी के टेस्स वैसे में बहुत अच्छा है और दूसरी बात इसमें से जो कोईल लाओ इस कोकी की जो खुश्बू हारी है ना वो इस बिरियाएनी को मजीर चार चार लगा रही है अच्छा काफी मज़ेदार और जबर्दस बिरियाएनी है और इसका टेस्ट है उसी वज़से आपका मज़ा भी दोबाला हो जाएगा अच्छा आपको मैं इसके प्राइस बता दूं वह है 5.65 तो यकीन आपको अपको अपनी फैमिली के साथ और दोस्तों के साथ यह पर ज़रूर ना चाहिए प्यूंकि वाकी में ये कराची की बैस मटका बिरिया नहीं है उस दाइका इसकाल वाकी में लाजवाब है मेरी रस बिरियानी के साथ साथ यहां का ड्रेंग भी मज़ेदार और रिफ्रेशिंग है और काफी ज्यादा मज़ा देता है तो फिर आज का मेरा व्लोग आपो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो को इसी तरह से देखते रहे उसे लाइक और अपनी फैमिली और फ्रे आफिस